दादाजी, क्या आपके पास कोई किताब है जिसमें कहानियाँ, निबंध, लेख आदि हो?
हाँ है, पर तुम क्या करोगे?
मुझे अपठित गद्यांश छांटकर उन पर प्रश्न तैयार करने हैं। अपठित गद्यांश गद्य का वह अंश है जिसे पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत नियमित पाठ्यक्रम के रूप में पहले से न पढ़ा गया हो। अपठित गद्यांश को पढ़कर समझने और उस गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने से भाव ग्रहण करने की क्षमता का विकास होता है। अपठित गद्यांश किसी भी विषय पर आधारित हो सकते हैं। इनके अभ्यास से भाषिक क्षमता के विकास के साथ साथ व्याकरणिक ज्ञान में भी वृद्धि होती है। अपठित गद्यांश से संबंधित प्रश्नों के उत्तर देते समय निम्नलिखित प्रमुख बातों का ध्यान रखना चाहिए। गद्यांश को दो तीन बार ध्यान से पढ़ना चाहिए और उसका केंद्रीय भाव समझना चाहिए। गद्यांश की मुख्य बातों को रेखांकित कर लेना चाहिए। प्रश्नों के उत्तर सरल, संक्षिप्त और स्पष्ट भाषा में लिखने चाहिए। बहुविकल्पीय प्रश्नों में दिए गए उत्तर विकल्पों को ध्यान से पढ़कर सटीक उत्तर विकल्प का चुनाव करना चाहिए। आइए अपठित गद्यांश पढ़ें और सुनें। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर विकल्प चुनिए। मानव जीवन के लिए जिस प्रकार भोजन, नींद और सांस लेना आवश्यक है, उसी प्रकार जीवन को स्वस्थ, सुंदर और सक्रिय रखने के लिए मनोरंजन भी आवश्यक है। मनोरंजन से बौद्धिक और मानसिक विकास होता है। जिस प्रकार अच्छा व ढंग से पका भोजन और स्वस्थ वातावरण शरीर को स्वस्थ रखते हैं, उसी प्रकार स्वस्थ मनोरंजन और मनोरंजन के अच्छे साधन ही मन और मस्तिष्क का उचित विकास करते हैं। नाटक, सिनेमा, टेलीविजन, खेल, भ्रमण आदि मनोरंजन के अच्छे साधन हैं। क, मनोरंजन क्यों आवश्यक है? एक, खुश रहने के लिए। दो, जीवन को स्वस्थ, सुंदर और सक्रिय रखने के लिए। तीन, जीवन में विकास करने के लिए। चार, जीवन में व्यस्त रहने के लिए। उत्तर, जीवन को स्वस्थ, सुंदर और सक्रिय रखने के लिए। ख, कौन सा मनोरंजन का अच्छा साधन नहीं है? एक, खेल। दो, नाटक। तीन, जुआ। चार, टेलीविजन। उत्तर, जुआ। मनोरंजन का सही संधि विच्छेद है। एक, मनः जमा रंजन। दो, मनो जमा रंजन। तीन, मन जमा रंजन। चार, मनु जमा रंजन। उत्तर, मनः जमा रंजन। गद्यांश का उचित शीर्षक होगा। एक, अच्छा स्वास्थ्य। दो, स्वस्थ जीवन। तीन, मनोरंजन की आवश्यकता। चार, जीवन का विकास। उत्तर, मनोरंजन की आवश्यकता।